हाय एवरीवन, मैं हूं Dhananjay. उम्मीद करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे। बीते कुछ सालों में भारत और Turkey के बीच में रिलेशन बेहद खराब हुए हैं। वैसे तो इसके बहुत सारे वजह हैं, लेकिन हम कह सकते हैं कि जिस तरीके से बीते कुछ सालों में Turkey ने Pakistan को सपोर्ट किया है और खास करके Kashmir के मामले में, अब ये कहने की जरूरत नहीं कि Kashmir भारत का एक इंटीग्रल पार्ट था, है और रहेगा। इसी में आगे बढ़ते हुए हिंदुस्तान शिपयार्ड ने एक प्रोजेक्ट दिया था Turkish company को, जहां पे वो पांच हेल्पिंग शिप्स बनाते हमारे इंडियन Navy के लिए, उस कॉन्ट्रैक्ट को रद्द कर दिया गया है। और उसके बाद जिस तरीके से Turkey बीते कुछ सालों में Pakistan को सपोर्ट किया है, यानी वैसे देश को सपोर्ट किया जिसका रिलेशन भारत के साथ अच्छा नहीं है, तो एज अ रिजल्ट हमें ये पता है कि जो हमारे दुश्मन का दुश्मन होता है वो हमारा दोस्त होता है। तो इसी नीति पे काम करते हुए बीते कुछ सालों में government of India Greece, Cyprus और हम कह सकते हैं कि बहुत हद तक Armenia के काफी क्लोज आया है। इस वीडियो में हम जानेंगे कि आखिर में ये Shipping Project क्या था, थोड़ा सा इन डेप्थ डिटेल में जानेंगे और उसके बाद हम ये भी जानेंगे कि आखिर में Turkey का Greece, Cyprus और Armenia के साथ क्या कनेक्शन है। मगर आगे बढ़ने से पहले आपको मेरा एफर्ट पसंद आता है तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक एंड शेयर करें, और अगर आपके पास मेरे लिए कोई सजेशन है तो वो भी आप मुझे ईमेल करके बता सकते हैं। बीते कुछ सालों में जिस तरीके से गवर्नमेंट ऑफ India ने मेक इन India इनिशिएटिव को प्रमोट किया है, बहुत हद तक हम कह सकते हैं कि ये अपने आप में एक विजनरी इनिशिएटिव है, जहां पे फॉरेन कंपनीज भारत में इन्वेस्टमेंट करेंगे या यूं समझ लें कि इंडियन कंपनीज के साथ वो कोलैबोरेट करेंगे, जिससे इंडियन कंपनीज को फर्स्ट हैंड एक्सपीरियंस मिलेगा उतनी बड़ी-बड़ी कंपनीज के साथ काम करने के लिए। अब इस आर्टिकल को आप देख सकते हैं जहां पे साफ लिखा हुआ है कि हिंदुस्तान शिपयार्ड ने Turkish company का जो कॉन्ट्रैक्ट था उसको रद्द कर दिया और जो पांच सपोर्टिंग शिप्स Turkish company बनाने वाले थे वो अब हमारे हिंदुस्तान शिपयार्ड खुद से बनाएंगे, जो कि हम अगेन कह सकते हैं कि ये अपने आप में काफी अच्छा स्टेप लिया गया है। अब कुछ बातों का हमें ध्यान रखना पड़ेगा और वो ये है कि चाहे इंफ्रास्ट्रक्चर बिल्डिंग हो गया, चाहे डिफेंस में मैन्युफैक्चरिंग हो गया, ये सब अपने आप में बहुत बड़ा इंडस्ट्री होता है जहां पे आपको रिसर्च एंड डेवलपमेंट में खूब सारे पैसे डालने होते हैं। क्योंकि भारत एक डेवलपिंग नेशन है, इसलिए हर वक्त यहाँ पे फंड का क्राइसिस रहता है, कहीं ना कहीं फंड ढंग से मैनेज नहीं हो पाता है। कहने का मतलब है कि अगर आप बहुत सारे इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट करते हैं तो वहां से रिटर्न लेट आता है। अगर आप बहुत सारे पैसे को इन्वेस्ट कर देते हैं रिसर्च एंड डेवलपमेंट में तो वहां पे भी खूब इन्वेस्टमेंट होता है और वहां से रिटर्न भी काफी सालों के बाद आता है। तो कितनी बार क्या होता है कि गवर्नमेंट ऑफ India को ये लगता है कि अगर हम इस चीज को इंपोर्ट कर लें तो शायद वो सस्ता पड़ेगा। तो ऐसे छोटे बड़े बहुत सारे कारण होते हैं जहां पे हम रिसर्च एंड डेवलपमेंट में जो इन्वेस्टमेंट करना चाहिए वो इन्वेस्टमेंट हम नहीं कर पाते हैं। बट फिर भी जिस तरीके से हमारे हिंदुस्तान शिपयार्ड लिमिटेड ने इस कॉन्ट्रैक्ट को कैंसिल किया और ये फैसला किया कि ये पांच सपोर्टिंग फ्लीट या शिप हम खुद से बनाएंगे, वो मेरे हिसाब से काबिले तारीफ है। हालांकि आप मेरे विचार से असहमत या सहमत दोनों हो सकते हैं। क्योंकि Turkey Pakistan को बढ़ चढ़कर सपोर्ट करता है तो इसलिए ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है कि हम भी उन सब देशों के साथ अपनी नजदीकी को बढ़ाएं जिनका रिलेशन Turkey के साथ अच्छा नहीं है। तो अगर हम स्पेसिफिकली अगर हम ग्रीक का बात करें तो ग्रीक का जो रिलेशन है Turkey के साथ बिल्कुल भी अच्छा नहीं है। तो नॉर्मली geopolitics में क्या होता है कि अगर आपको किसी भी देश के साथ रिलेशन अपने अच्छे करने हैं तो आप उस देश के साथ व्यापार करना शुरू कर दीजिए। और दोनों देशों के बीच में हाई रैंकिंग ऑफिशियल्स या हाई रैंकिंग ब्यूरोक्रेट्स जब विजिट करना शुरू करते हैं तो दो देशों के बीच में जो रिलेशन होता है वो अच्छा हो जाता है, या एटलीस्ट चांसेस काफी अच्छे हो जाते हैं अच्छे होने का। बीते एक सालों में हम कह सकते हैं कि ग्रीक से बहुत सारे हाई रैंकिंग ऑफिशियल्स India आए हैं और भारत के बहुत सारे हाई रैंकिंग ऑफिशियल्स के साथ उनकी मीटिंग्स हुई है, जो कि भारत के पॉइंट ऑफ व्यू से काफी अच्छी बात है। अगर हम इस मैप को ध्यान से देखें तो हमें मालूम पड़ेगा ये है ग्रीस, ये है Turkey, ये है Armenia और ये है Cyprus. अब ग्रीस और Turkey दोनों नेबरिंग कंट्री है। क्योंकि ये मैप का स्क्रीनशॉट है इसलिए मैं इस मैप को जूम इन नहीं कर सकता हूं। यहाँ पे बहुत सारे आइलैंड्स पड़ जाते हैं और जिसको कि ग्रीस कुछ आइलैंड्स को अपने हिसाब से क्लेम करता है और Turkey अपने हिसाब से क्लेम करता है। तो हम समझ सकते हैं कि ग्रीस और Turkey के बीच में बहुत सारे आइलैंड्स को लेके या बॉर्डर को लेके dispute है। ये भी एक बहुत बड़ा वजह है कि क्यों ग्रीस और Turkey के रिलेशन खराब है। उसके बाद अगर हम बात करें Cyprus के बारे में तो वर्ल्ड के अलग-अलग हिस्से में अलग-अलग टाइम पीरियड में अलग-अलग एम्पायर्स और सिविलाइजेशंस आए हैं। किसी टाइम पे Cyprus ऑटोमन एम्पायर का हिस्सा हुआ करता था, उसके पहले Cyprus Greece का हिस्सा हुआ करता था और सेकेंड वर्ल्ड वॉर के आसपास तक Cyprus पे कंट्रोल ब्रिटिश एम्पायर का हुआ करता था। वैसे तो Cyprus एक इंडिपेंडेंट कंट्री है, लेकिन आज भी यहाँ पे इसके नॉर्दर्न हिस्सा में जो कंट्रोल है वो Turkey का है, इसके सदर्न हिस्सा में जो कंट्रोल है वो ग्रीस का है और ब्रिटिश का आज भी यहाँ पे मिलिट्री बेस है। तो बहुत हद तक ये कह पाना कि ये Cyprus कितना इंडिपेंडेंट है बेहद मुश्किल है। और इन सब हिस्सा में काफी ऑयल रिजर्व है। तो कहने का मतलब है कि अगर किसी भी एरिया को लेके अगर dispute होता है तो कहीं ना कहीं उस एरिया का अपना स्ट्रेटेजिक इंपॉर्टेंस है। तो एक चीज तो हमें यहाँ पे समझ में आ गया कि कुछ आइलैंड्स को लेके ग्रीस और Turkey के बीच में dispute है, उसके बाद Cyprus को लेके भी dispute है। उसके बाद अगर हम Armenia की बात करें तो Armenia और अजरबैजान किसी टाइम पे यूएसएसआर का हिस्सा हुआ करता था। यूएसएसआर के डिसइंटीग्रेशन के बाद दोनों एक अलग-अलग इंडिपेंडेंट कंट्री बन गए, लेकिन आज भी इन दोनों के बीच में बॉर्डर को लेकर dispute है। कहने का मतलब है कि Armenia कुछ और क्लेम करता है और अजरबैजान कुछ और क्लेम करता है। Armenia को गवर्नमेंट ऑफ India बहुत हद तक डिफेंस से मदद करता है और Armenia खुले तौर पे गवर्नमेंट ऑफ India को सपोर्ट करता है। तो इन शॉर्ट अगर हम ये समझना चाहें तो ग्रीस, Cyprus और Armenia ये तीनों फेवर करते हैं भारत को और Pakistan फेवर करता है Turkey को। तो हम यहाँ पे देख सकते हैं किस तरीके से आपके दुश्मन का दुश्मन आपका दोस्त होता है। हालांकि ग्रीस, Turkey या कह लें Cyprus, Turkey, ये सब मामला अपने आप में बहुत ही बड़ा मामला है जिसको कि एक वीडियो में समेट पाना ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल है। उसके बाद चाहे Turkey हो गया, चाहे सऊदी अरेबिया हो गया या ईरान हो गया, इनके बीच में एक रेस चलता है जिस रेस में ये अपने आप को मुस्लिम वर्ल्ड का लीडर दिखाना चाहते हैं। तो जब गवर्नमेंट ऑफ India ने Kashmir से Article 370 को हटाए थे तो बढ़ चढ़कर Turkey का स्टेटमेंट आया था Pakistan के फेवर में और India के अगेंस्ट में। उसको देखते हुए जो हमारे पीएम मोदी थे वो उनका ऑफिशियल टूर था Turkey को, जिसको कि उनको कैंसिल करना पड़ता है। और उसके बाद slowly and gradually government of India ये फैसला करता है कि वो Armenia, Cyprus या Greece तीनों से अपने डिप्लोमेटिक रिलेशन को और मजबूत करेगा। जैसा कि मैंने वीडियो के स्टार्टिंग में बताया था कि हमारे हिंदुस्तान शिपयार्ड लिमिटेड ने Turkish कंपनी को जो कॉन्ट्रैक्ट दिए थे उस कॉन्ट्रैक्ट को कैंसिल कर दिया गया, जिस कॉन्ट्रैक्ट में ये था कि पांच सपोर्टिंग शिप्स को बनाया जाएगा और उन सपोर्टिंग शिप को हमारे इंडियन Navy को डिलीवर करना था। सपोर्टिंग शिप क्या होते हैं? तो वैसे शिप को सपोर्टिंग शिप कहा जाता है जो मेन शिप यानी कि जो ऑफेंसिव शिप होते हैं उनका जो सामान होता है उसको वो कैरी करते हैं। और जो प्रोजेक्ट था वो हम कह सकते हैं कि जिसका वैल्यू भी काफी अच्छा था, यानी कि 1.5 बिलियन से लेकर 2 बिलियन अमेरिकन डॉलर का इसका एस्टिमेटेड कॉस्ट था, जिसमें कि हमारे हिंदुस्तान शिपयार्ड लिमिटेड और Turkish कंपनी के साथ मिल बैठ के हम टेक्निकल कोलैबोरेशन में काम करते हैं, यानी कि जिसको कि हम सिंपली कहते हैं ट्रांसफर ऑफ टेक्नोलॉजी। लेकिन जिस तरीके से erdogan का बढ़ चढ़कर स्टेटमेंट आना शुरू हुआ भारत के खिलाफ में और खास करके Kashmir के खिलाफ में, तो कहीं ना कहीं गवर्नमेंट ऑफ India ये सोचने पे मजबूर हो जाते हैं कि हमें अपने मेक इन India इनिशिएटिव को और भी आगे बढ़ाना है, जिसको देखते हुए हम लोगों ने ये फैसला किया कि हमें इस कॉन्ट्रैक्ट को कैंसिल करना ही पड़ेगा। जब हम इस टाइप के आर्टिकल्स को पढ़ते हैं तो हमें ये मालूम पड़ता है कि हमारे पास अपॉर्चुनिटीज काफ़ी है, लेकिन बहुत बार ऐसा होता है कि गवर्नमेंट का डिले रिस्पॉन्स के कारण उन सब अपॉर्चुनिटीज को हम कैप्चर नहीं कर पाते हैं। अब क्योंकि Greece और Turkey के बीच में बहुत सालों का इनका राइवलरी चलता हुआ आ रहा, लेकिन पिछले साल 2023 में हमारे पीएम मोदी Greece जाते हैं और उसके पहले भारत से कोई प्रधानमंत्री 1983 में गए होते हैं Greece. समझ सकते हैं कि ऑलमोस्ट 40 साल का गैप के बाद कोई प्राइम मिनिस्टर भारत से दोबारा Greece जा रहा। तो इन अ वे हम ये कह सकते हैं कि जिस तरीके से government of India Greece, Cyprus और Armenia इन तीनों के साथ अपने रिलेशंस को मजबूत कर रहा है Turkey को काउंटर करने के लिए, ये एक अच्छा स्टेप है। I hope that you like the video. अगर फिर भी मुझसे कहीं कोई कमी या कहीं कोई गलती हो गई तो मैं माफी चाहूंगा। मैं चाहूंगा कि आप मुझे ईमेल करके बताएं। See you in the next video. Have a wonderful day. Thank you, take care, goodbye.